Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello friends, स्वागत है आप सबका। मैं Rohan from Teachment study platform. तो चलिए Indian air force group C का मेरा जो एक एक्सपीरियंस है पिछले साल का, वो आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ। जैसे कि मैंने पिछले बार भी लगभग यहाँ पर 700 के आसपास पोस्ट थी Indian air force group C की, तो मैंने अप्लाई किया था। लगभग मैंने ओनली वन पोस्ट के लिए अप्लाई किया था, तब मेरा Admit Card बाय लक आ गया था। लेकिन यहाँ पर जब मैं सेंटर पर पहुँचा था तो मुझे यहाँ पर नहीं पता था कि सेंटर पर क्या-क्या ले जाना है। तो मैंने ओनली एक आधार कार्ड ले गया था मैं साथ में, प्लस यहाँ पर ओनली एक यानी कि उनका जो Admit Card आता है वह मैं ले गया था। तो वहाँ पर कुछ यानी कि ऐसी चीज़ें चाहिए थी जो मेरे साथ नहीं थी, इसलिए मेरा पिछली बार यानी कि रिजेक्शन हो गया था, मुझे एग्ज़ाम नहीं देने दिया। तो इस बार मेरा एग्ज़ाम हो गया है, जैसे कि आप सबको पता ही होगा, पिछले वीडियो मेरे देखी हो गया आपने, फिफ्थ जुलाई को मेरा एग्ज़ाम था। यहाँ पर मैं बिलोंग करता हूँ महाराष्ट्र से और मेरा एग्ज़ाम ठाणे सिटी में यहाँ पर साढ़े आठ बजे सुबह कंडक्ट हुआ। मैं देकर आया, मेरा पेपर अच्छा गया। तो चलिए वो बात फिर कभी कर लेंगे, बात कर लेते हैं मेरा रिजेक्शन पिछली बार क्यों हुआ था, ठीक है, मुझे एग्ज़ाम क्यों नहीं देने को मिला था पिछले बार। तो चलिए आपके साथ भी ऐसा कुछ न हो, इसलिए मैंने वीडियो बनाया है आपके लिए स्पेशली। तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखिए। और अगर फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे चैनल को विजिट कर रहे हो, मेरा फर्स्ट ऑफ ऑल आप वीडियो देख रहे हो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए, तो आपको मेरे हर एक अपडेट मिलते रहेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए बात कर लेते हैं मेरे रिजेक्शन की। और मेरे इस बार आपको यहाँ पर यानी कि आप यह बात सुन के खुद इतना खुश हो गए, तो मेरे यहाँ पर लगभग इस बार फोर Admit Card आए हैं। मैंने खुद यहाँ पर 257 पोस्ट के लिए अप्लाई किया था, जिसके मेरे टू Admit Card आ गए हैं। मैंने विद प्रूफ आपको दिखाया है। और यहाँ पर 1515 जो पोस्ट थी आपकी, ठीक है, यहाँ पर लगभग डेढ़ हज़ार यानी कि 1500 के आसपास जो पोस्ट थी उसके मेरे दो Admit Card आ गए। आप यकीन नहीं करोगे, एक एम टी एस का है, एक एच के एस का है, हाउस कीपिंग असिस्टेंट। मुझे लगभग इतने फ़ोन आए, फ़ोन कॉल्स आए, मैं उठाते उठाते थक गया भाई। मैसेज करना, ठीक है, आपको अगर मैसेज करना है तो मैसेज कर सकते हो, ओके, वैसी कोई बात नहीं। लेकिन मुझे इतने फ़ोन कॉल्स आए महाराष्ट्र से कि भाई आपका एग्ज़ाम कैसे गया, तो मैंने भाई एनालिसिस कर लिया है, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए मेरे स्टोरी देख लेते हैं। यहाँ पर पिछली बार मेरा कैसे रिजेक्शन हुआ था, जो कि मैं यहाँ पर एग्ज़ाम सेंटर पर पहुँच गया था, ठीक है, वहाँ पर पहुँचा मैं, वहाँ पर यानी कि Admit Card देखा उन्होंने, प्लस मेरा आधार कार्ड देखा, तो आधार कार्ड पर एक मिस्टेक थी, ठीक है। यहाँ पर मेरी जो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है, वह है यहाँ पर तीन अगस्त 2001, ठीक है। तो उन्होंने यानी कि उस आधार कार्ड पे ओनली ईयर लिखा था 2001, यानी कि यहाँ पर होल यानी कि पूरी पूरी यानी कि जो हमारी डेट ऑफ बर्थ होती है, जैसे कि मान लो तीन आठ दो हज़ार एक, ठीक है, ऐसी हमारी पूरी यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ होती है। तो मेरी सिर्फ यहाँ पर टू थाउजेंड वन लिखी थी, तो उसके वजह से मुझे एग्ज़ाम नहीं देने दिया था। प्लस यहाँ पर मैंने एग्ज़ाम सेंटर पर सिर्फ और सिर्फ only one admit card plus only one Aadhaar card, दो चीज़ मैं लेकर गया था। तो इस बार आपको क्या क्या ले जाना है, ठीक है। तो पिछली बार मेरी यानी कि प्रिपरेशन अच्छी खासी नहीं हुई थी, लेकिन इस बार मैंने अच्छे से मैं एग्ज़ाम देकर आया हूँ और मुझे लगता लगता है यहाँ पर मैं 85 प्लस क्रॉस कर लूँगा, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर 257 के लिए मैं एग्ज़ाम देकर आया हूँ। लगभग यहाँ पर 15 15 कि जो कि हमारी लगभग 1500 के आसपास पोस्ट है, उसका एग्ज़ाम मेरा अभी बाकी है, मैं देने जाऊँगा। बात कर लेते हैं कॉल लेटर की, तो मुझे कॉल लेटर आया है। हर एक वीडियो में मैंने कॉल लेटर दिखाया है, इसीलिए क्योंकि पिछली बार रिजेक्शन के कारण इस बार इतने मैंने यहाँ पर स्टूडेंट को इतनी यानी कि इसके रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दे दी है कि वह Admit Card के साथ साथ यह चीज़ें लेकर जाएंगे ही। आप देख सकते हो यहाँ पर स्पेशली, ठीक है, आपको यहाँ पर दे रखा है आपको क्या-क्या लेकर जाना है। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था आपको ओनली एक clipboard, pen, pencil, eraser तीनों आप ले जाना साथ में, ठीक है। बात कर लेंगे थर्ड यहाँ पर जो कि उन्होंने पेन से लिखा है, ठीक है, गवर्नमेंट अप्रूव्ड आईडी प्रूफ यानी कि आधार कार्ड। तो आपको यहाँ पर एक आधार कार्ड गवर्नमेंट अप्रूव, यहाँ पर आपकी डेट ऑफ बर्थ पूरी होनी चाहिए, एक पेन पेंसिल इरेजर प्लस एक क्लिपबोर्ड लेकर जाइए, साथ में ही ओरिजिनल उधर एक डॉक्यूमेंट ले जाइए। मान लो टेंथ ट्वेल्थ की सर्टिफिकेट आपके पास हो तो वो भी चल जाएगी। और आपको यह सब चीज़ें लेकर जाना है और नीचे आपको दिए गए हैं कि यह सब चीज़ें यानी कि बैन है, इस यह चीज़ें नहीं ले जा सकते, जो कि है मोबाइल डिवाइस आपका, कैलकुलेटर, वॉचेस, स्मार्ट वॉचेस, ठीक है, वियर वियरेबल्स इस यहाँ पर दे रखा है, ठीक है। और आपको यहाँ पर smart pencil, smart pen, sorry smart pen, smart watches और लैपटॉप एनी मीडिया डिवाइस आपको नहीं ले जानी है। आपको ओनली थ्री चीज़ें जैसे कि pen, pencil, eraser, clipboard, government approve ID proof और उधर उधर एक यानी कि आपके साथ होना चाहिए गवर्नमेंट अप्रूव उधर एक प्रूफ, जैसे कि आपकी टेंथ मार्कशीट, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको मैंने अवेयर कर दिया, पिछले साल की मेरी जो स्टोरी रही है आपको बता दी। पिछले बार मेरा रिजेक्शन हुआ था, अच्छी खासी यहाँ पर तैयारी प्रिपरेशन नहीं हुई थी, लेकिन इस बार अच्छे खासे मैं एग्ज़ाम देकर आया हूँ। प्लस यहाँ पर फिफ्टीन फिफ्टीन जो कि पंद्रह सौ के आसपास पोस्ट है उसकी एग्ज़ाम मेरी बाकी है, तो वह भी मैं देने जाऊँगा। तो आप सबके लिए यहाँ पर ऑल द बेस्ट. प्रिपरेशन आपकी हो गई होगी। इंपॉर्टेंट आपको यानी कि important question plus important topics चाहिए तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरे चैनल के ऊपर एनालिसिस किया हुआ है हर एक शिफ्ट का, और मैं इस इसके यानी कि इसके बाद भी आपकी जो जो एग्ज़ाम होगी, ठीक है, हर एक डेट की मैं एनालिसिस करने वाला हूँ। तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, पास के बेल आइकन को ज़रूर दबाइए, आपको हर एक अपडेट मेरी मिलती रहेंगी related to Indian Air Force Group C plus Indian Air Force group X and Y.